नमस्कार मैं हूँ कॉसलेंद्र प्रताप सिंग और आप देख रहे हैं प्रजातंद्र डेवी बिहार में विदानसपा चुनाब की सुगभाहाट के साथ राजनेतिक पार्टियां अपनी अपनी रनीती बनाने में लगी हुई है इसी कड़ी में आज लोग जन सकती पार्टि की बैठक हुई इस दोरान प्रदेश संसदी बोर्ट के अत्यक्स राजुतिवारी ने 94 विदानसबा की बूत लिष्ट जमा की इस दोरान उन्होंने कहा कि पार्टि पूरी तरीके से 94 सीटों पर चुनाव लगने के लिए तयार है बैठक में राजुतिवारी ने कहा कि जल्द ही बाकी 149 सीटों की बूत लिष्ट जमा कर दी जाएगी साथ उन्होंने कहा कि पृति एक बूत अजेंट बैठक करके पार्टि की बिचारों की जानकरी देंगे कोरोना के बड़ते प्रिकोप को लेकर चिंता जाहे करते हुँ उन्होंने कहा कि बिहार सरकार का आर्थिक बजट भी कोरोना से प्रबाबित हुआ है ऐसे में चुनाव का बोज और भी एक साथ बढ़ेगा उन्होंने कहा कि चुनाव आयो को सोच कर फैसला लेना चाहिए ताकि कोरोना काल में एक बड़ी आबादी को संक्रमण काल से बचाया जा सके और ब्याहर भी दान्सवा चुनाव में लोग जन्शक्ती पाटी 94 सीट के बाद 149 सीटों पर क्या रन्नीती बनाएगी देखिए हमारी खासरे बोड़ लोग जन्शक्ती पाटी के राश्टी अध्यक्ष चिराग पासवान ने आगामी ब्याहर भीदान्सवा चुनाव को लेकर गुरुबार को दिल्ली में संसधी बोड की बैठक बुलाई प्रदेश संसधी बोड के अध्यक्ष सहविदायक राजू तिवारी ने दिल्ली पहुँच कर पार्टी सुप्रीमों से मुलाकात की बोड बैठक में दो फॉर्मूले पर मन्थन होने की संभाबना है सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार पदाधिकारियों से पार्टी अगर 119 सीटों पर चुनाव लड़ती है तो क्या तैयारी है यह जानकारी मागेगी सभी 243 सीटों पर उम्मीद बार उतारना पड़े तो योजना क्या होगी राश्ट्री अध्यक्ष इस संबंद में कई बार वीडियो कॉन्फरेंस कर दिशा निर्देश दे चुके हैं पार्टी ने प्रदेश अंसधिय बोर्ड के अध्यक्ष राजुतिवारी को सभी सीटों पर भूत का काम सौप रखा है लोग जनसकती पार्टी की संसधी बोर्ड की बैठक में फैसला क्या हुआ है आए जानते हैं बिहार में बीजेपी, जेडियू और लजेपी सयोगी हैं हलांकि दोनों छेत्री दलों जेडियू और लजेपी के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा खास चौर से आगामी बिहार बिदानसवा चुनाव में सीटों पर तालमेल को लेकर दोनों दलों में मतवेद नजर आ रहे हैं जिससे सीटों का बटवारा जटिल हो गया है दूसरी और भारती जनता पार्टी दोनों पार्टीयों के बीच सम्मंदों को सहज बनाने की कोशिश में जुटी हुई है इस बीच लजेपी अध्यक्ष चिराग पासवान की अगवाई में उनके दिल्ली इस्तिता आवाज पर लजेपी संसधी बोड की बैठक हुई वहीं आपको बता दे 94 सीटों पर चुनाव लडने की तयारी कर रही है लजेपी इस बैठक के बार पार्टी नेता राजुतिबारी ने कहा संगठन बिहार में बिदानसवा की 94 सीटों पर चुनाव लडने के लिए तयार है अन ही 144 सीटों की बूत लिष्ट जमा की जाएगी बैठक में फैसला लिया गया कि सभी बूत एज़ंट से संसधी बोड बैठक पर पार्टी के बिचारों से अबगत कराएगी और देश दुनिया की तमाम बड़ी खवरों को देखने के लिए देखते रहें देश का सबसे लुख प्रिये टीवी चैनल प्रजातंदर डीवी झाल